गाउं की सिती और आवशक्ताओं को एविपीएस नियूस के माध्यन से सरकार तक पहुचाने का सिलसिला जारी रखते हुए एविपीएस नियूस टीम का आवला पड़ा जन्पदहातरस के ब्लॉक मुर्सान में इस देद भोचपुर खेट से गाउं पहुचा इस गाउं की दूरी ब्लॉक से 15 किलोमीटर तो वहीं जिला मुख्याले से 10 किलोमीटर है लगभग 12,000 की आवादी बास 750 बोटरो द्वारा नीता देवी को अपना ग्राम प्रधान चिंकर गाउं के विकास की जिम्मिदारी सौप्ती है बरतुमान समय में गाउं में लगभग 23 हैंड पंप लगे हुए हैं बरतुमान प्रधान द्वारा खराब हैंड पंपों को भी रिवोर्ड कराया गया है वहीं विदुद विवस्था दुरुस्त करने के लिए गाउं में 60 विदुद पोर, 3 विदुद ट्रांसफार्मर वा 30 स्क्रीट लाइट भी लगी हुई हैं बरतुमान प्रधान द्वारा गाउं में 15 सिसी टाइस रोड, खरणजे, पाने निकासी के लिए नाली वचाप रोड का निर्माड कराया गया है तथा बरतुमान प्रधान की देखनेख में स्वच भारत मुजन के तहट 212 एजजद घरों वदो लोही आवासों का भी निर् अमबेकर पार्क, बिजली घर, प्रधान मंतरी आवास, योजने के तहट आवास, बसवच भारत मुशन के तहट इजद घरों के निर्माड की मांग राज्यों वक केंत सरकार्ट से खीए है स्विलीपती घर, ग्राम पंचैत भोजबू खेट सी, पोस्ट उपसान, ब्लॉक खर्ण उपसान, चिलाहांद्रे स्विलीपती घर, हमने अपने गाउं में बहुत से कारे कराई हैं जैसे 15-60 लगवाई हैं, 34 LED लगवाई हैं, जूनियर हाई स्कूल में मौर्डन सवचाले गाउं में 212 सवचाले बनवाके ODF किया हैं, मन्रेगा के तहट हमने पोखर का सौंत्रिय करन, शम्चान घाट का सौंत्रिय करन, चक्रोड पे मिटी का कारें, संपर्थ मार्थ पे जी सब कारे कराया हैं, हमने अपने गाउं में दो करीब विद्वा महिलाओं के लोही आवा हमारे गाउं में 2 शम्चान घाट है, एक बगेल समाज का और एक चाटव समाज का, दो मों अस्त विएस्त पड़े हैं, हम चाहते हैं कि हम इसरकार से पैसा मिले तो हम उनकी बॉंडरी वाल करवाएं, उनका सौंदरी करन करवाएं, और हमारे गाउं में खेल का मैदान भी बच्चों को खेलने के लिए परिशानी होती है है. हमारे गाउं में 80% चार्ट वुग धेगोम है और वहां प्राइक वी बेधकर पार्क भी बनी है है, और बिजली की बहुत जज्वक्षकता अथा बेधकर हैं, बिजली की बहुत कम है हमारे गाउं में हमआई एक यह विविस्था बनी हमारी एक ही गाहूं की बने जिसकी वज़ेसे पैसा किस्त के बहुत काम जyy से हम कोई बिचास कारें ने कर पाती है हम डूहे निन ककी बने की खराँ नखिभाव देजिस के jsि आतब परहाँ प्रदान जी कुछ कर्वान की रहे हैं ग्राम पंचायत बोजपुर खेट सी, यह हमारे गाउं का रास्ता है, यह महिन रास्ता है, यहां जूनियर और प्राइमरी दोनों स्कूल पड़ते हैं, बच्चों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है, क्योंकि यहां पानी ती मात्र जादा आती है, दोनों तरब पान इसको दीवार जो है, सारी जश्त हो चुकी है, काफी पराना है यह और अलुसिचित जाती गाउं है, यह न तो इसमें कभी पैसा आया, और यह खराब ही होता जा रहा है, कोई भी बरात बगएरा आती है, तो यहां पर बड़ा भिक्कत का सामना करना पड़ता है, इसमें प आरवाई नहीं हुई, तो मैं यह कहना चाहता हूँ, कि यह पंचायत घर के लिए और इस रास्ते के लिए मेरे गाउं में पैसा बेजा आया है, तो विकास हो, इससे कि मेरे गाउं की जनता खुश हो, कि सरकार दोरा काम कराई जा रहे है, तो यही मैं कहना चाहूँगा, कि मेरे गाउं के itel issue कि अधिक मेरे गाउं के बिकास कि तरफ देखा जाई और मेरे गाउं mee बिकास कराई जाई तो करे रहा हूं की किया और हुआ है खाल एक हमेसा कम चल नहीं है, प्रधान जी एक हमारे जोर्व मेरे बोश।कर के प्रधान जी है करा रहहे है, तो कर रे अच प्रिदान जी ठीक है, जो भी सासन से पैसा आता है विकास के लिए, उसमें जितना हो सकता है, उतना योगदान करी रहें, और लगा ही रहें, और भी जो समस्या आती है, तो उनके बारे में भी सोचते हैं, और सासन प्रसासन से भी गुजारिस करते हैं, कुछ ऐसी समस्या हैं तो और भी जो कामी से प्रिदान जी हमेरे ठीक है और जो भी काम करा रहे हैं वो बहुत पहले से तो और अच्छा ही करा रहा है और यह सोचाले का निर्मा हमारे लोगों ने करवाया है और सासन प्रसासन जो भी है तो इस समय गंदी की काभी आपको कुछ इधर उद्वन नहीं देखाई दे रहा होगा लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत काम रहे गया है त हम इनके दुवारा प्रदाशी से कह रहे हैं कि सासन प्रसासन थोड़ा निवेदन करके और जो हमारी थोड़ी बहुत बेकास का रह गया है जैसे बीजली बीजली का एकाद जगह जो के साइड रहे गई है जिसने यह एकाद पोल गड़ गई है लेकिन उसने तार नहीं खि कि ओल नहीं है और ना कोई डिवाल विवाल कुछ भी नहीं है और मतलब तो रास्ता भी बिल्गूल ऐसा पानी घर जाता है तो बार सोजाए तो बिल्गूल वेकार है और जिरास्ता देगो आप नाली कितेक बन लिए इसमें तरी हुई है नेक भी रास्ता नहीं है तो बिल्गूल फूटा ही डरा है तो बिल्गूल आदमी दव गया तो और बस क्या होगा ना पंचात गरें ना बरात गरें कुछ भी नहीं है